Good morning friends, welcome to English Pur class. Friends, English Pur class में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स you know हम लोग Bihar S T E T S T E T का एग्ज़ाम अट्ठाईस जनवरी 2020 की हुई थी, है ना फ्रेंड्स। 28 जनवरी 2020 को जो एग्ज़ाम हुई थी उसका हम लोग पेपर सॉल्व कर रहे हैं, सॉल्यूशन देख रहे हैं और उसमें जो भी क्वेश्चंस बनते हैं उस पर एक्स्ट्रा हम लोग नॉलेज भी देख रहे हैं। ये आपका हाई स्कूल वाला PGT के लिए है। किसके लिए है फ्रेंड्स? PGT के लिए। इसके पहले क्लास में हम लोगों ने पेपर फर्स्ट देखा था टीजीटी के लिए, मतलब कि हाई स्कूल के लिए देखा था। ये आपका पेपर जो हम सॉल्व करने चल रहे हैं ये कॉलेज के लिए है। फर्स्ट क्लास यदि आप ज्वाइन नहीं किए थे तो मैंने उसका लिंक इसी क्लास में दे दिया है, जो आपका टीजीटी के लिए था। टीजीटी मतलब हाई स्कूल के लिए था। आज का जो क्लास होने चल रहा है, होने जा रहा है, यह PGT के लिए, मतलब कॉलेज के लिए है। इसमें हम लोग क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन 51 से लेकर 150 तक देखेंगे, आंसर भी देखेंगे, साथ में उस पर जो क्वेश्चंस बनते हैं और बनेंगे उसका भी मैं आपको आंसर बताऊंगा, क्योंकि फिर से एग्ज़ाम होने जा रहा है सितंबर में ऑनलाइन। यदि आप तैयारी कर रहे हैं या आप पहले दिए थे एग्ज़ाम, कहीं कहीं आपने मिस्टेक किया हुआ था, तो आप उसका बहुत बढ़िया से इसमें कंसेप्ट क्लियर कर लें, आपने कहाँ गलती किया था। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज का PGT का सेकेंड पेपर का क्वेश्चन नंबर 51। ओके फ्रेंड्स, देखिए क्वेश्चन नंबर 51 लिखा है, most of us are born with prosaically, है ना, efficient memory is taken from dash prose pieces, is taken from the prose pieces. हम में से अधिकांश का जन्म यथावत कुशल यादों के साथ हुआ है, कुशल यादों के साथ हुआ है। यह लाइन कहाँ से लिया गया है तो आपको पता होना चाहिए। प्रोज एंड पोएट्री जो ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में था अब ख़त्म हो गया है 2020 से। फॉरगेटिंग एक चैप्टर है, वहीं से यह लाइन लिया गया है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, people have difficulty in writing letters due to lack of dash. तो सेल्फ नॉल सेल्फ एक्सप्रेशन के कारण, लैक ऑफ का मतलब होता है के कमी के कारण, सेल्फ कॉन्फिडेंस कहिए, सेल्फ एक्सप्रेशन कहिए, के कमी के कारण लोगों को राइटिंग लिखने में, राइटिंग लेटर्स लिखने में, मतलब लेटर लिखने में क्या होती है, कठिनाइयाँ होती हैं। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका ऑप्शन। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 53 देखते हैं। Who told the photographer to keep his photo with himself, किसने कहा था फोटो लेने के लिए अपने आप से? तो स्टीफन लिकॉक, है ना, विद फोटोग्राफर स्टीफन लिकॉक आपका मैंने बताया ना प्रोज एंड पोएट्री। चूँकि यह क्वेश्चन 51 से लेकर 74 के आसपास तक प्लस टू से क्वेश्चन लिया गया है, तो आप इस चीज़ को ध्यान देते चलिए। स्टीफन लिकॉक ने ही बोला था फोटो लेने के लिए। ओके, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। 54 में हम लोग देखते हैं which poem has a sense of unreality and mystery. किस पोएम में है, तो सेंस ऑफ अनरियलिटी है एंड मिस्ट्री भी है। इको वाल्टर डी लामेयर जिसके राइटर हैं। ओके, एवरी वन सैंग सेफर सेसुन ने लिखा है, डेफोडिल्स आपके विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा है, एल्डस्ट्रॉप के अभी राइटर का नाम हम भूल रहे हैं। तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा ए क्वेश्चन नंबर 54 में। Uriah Heep is, Uriah Heep in David Copperfield is a clerk of. David Copperfield के राइटर चार्ल्स डिकेन है। डेविड कॉपरफील्ड एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल है, आपको ध्यान देना है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि डेविड कॉपरफील्ड के राइटर कौन है, चार्ल्स डिकेन। और यह किस प्रकार का नॉवेल है, ऑटोबायोग्रा-, ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल है। तो इसमें जो है डेविड कॉपरफील्ड जो ऑटोबायोग्रा-, ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल है उसमें उरिया हिप किसका क्लर्क रहता है, मिस्टर विकफील्ड का रहता है। बेट्सी टोट उसकी आंटी रहती है, दादी रहती है, मिकेबर उसका दोस्त रहता है, क्लारा पिगोटी उसकी नौकरानी रहती है। ध्यान देना आपको। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखना है क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि what is the prime instrument of national purpose. यह लाइन जानते हैं कहाँ से लिया, Bharat is my home 12th class Bihar board के लिए, जिसके राइटर डॉक्टर जाकिर हुसैन ने 1967 में वह जब राष्ट्रपति बनते हैं तो उस समय यह स्पीच देते हैं। इतना क्वेश्चन बनता है, आपको ध्यान देना है, इतना क्वेश्चन आपको ध्यान देना है। तो एजुकेशन आपका ऑप्शन हो जाएगा। प्राइम इंस्ट्रूमेंट जो कह रहे हैं उसमें डॉक्टर जाकिर हुसैन की जो मुख्य, अ, इंस्ट्रूमेंट है वह एजुकेशन से ही सब कुछ संभव है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन हो जाएगा, अ, ए हो जाएगा। अब देखिए Nanu Kaka in a pinch of snuff, इसके राइटर मनोहर मलगांवकर है। Took out his cheque book and wrote a cheque for dash. जब ऑटो शिखा डीलर के पास ये लोग जाते हैं, चूँकि जाना है, अ, रतिराम सोहनलाल के पास मिलने के लिए, तो उसमें नकली जो है 1000 रुपीज़ का चेक देता है नानू काका धोबी को बुलाकर, ताकि यह क्या हो सके, ऑटो शिखा डीलर इम्प्रेसित हो सके और उसको ट्रायल करने के लिए अपना बहुत कीमती कार दे सके। तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स। अब हम लिखते हैं which state does Martin Luther King Junior want to see as a develop state. Martin Luther King Junior I have a dream, जिसके writer Martin Luther King Junior हैं, उसमें अलबामा, मिसिसिपी है ना, मोंटगोमरी जो स्टेट है, पिछड़े स्टेट है, उसकी वोट देने का जो अधिकार छीन गया है, मतलब अभी मिला ही नहीं है, उसकी बात करते हुए उसमें स्ट्रगल करते हैं, तो यह अलबामा स्टेट है, आपको ध्यान देना है। टे-, अ, टेक्सास अमेरिका का ही है, टेनेसी, अ, पिछड़ा हुआ है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। मार्टिन लूथर किंग जूनियर क्या लिखा है, I have a dream, okay, uh, 15 August 1963, Abraham Lincoln की मेमोरियल में यह स्पीच देता है। German Gerrit by birth American, American, uh, American जो है सॉरी आपका जर्मन जरीर आपका अमेरिकन नहीं है, ऑस्ट्रेलियन राइटर है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन राइटर है आपका जर्मन जरीर। आपको यह चैप्टर से लिया गया है the child is born, okay, उसमें क्वेश्चन भी बनता है। अब हम बात करते हैं question number 63, Pearl S Buck visited India to see the young intellectuals and the peasants. Pearl S Buck, ध्यान देना है, पर्ल एस बक जो है ना Indian through the travellers eye से यह चैप्टर से लिया गया है, और जो आती है इंडिया में विजिट करने के लिए और यहाँ के जो इंटेलेक्चुअल्स लोग हैं जो सिटी में रहते हैं और जो किसान लोग हैं जो गांव में रहते हैं, उनसे टू ग्रुप ऑफ पीपल से मिलने के लिए आई हैं कि अभी क्या स्थिति है, क्या सिचुएशन है। तो यह जन्म से अमेरिकन है लेकिन चाइना में पढ़ी लिखी है, वहाँ फैमिली डॉक्टर इंडिया के। तो आपको इतना सारा क्वेश्चन ध्यान रखने हैं फ्रेंड्स। अब कह रहा है who among the following poets has written the number of poems for children. ध्यान देना है आपका Walter de la Mare children poet कहा जाता है। वाल्टर डी ला मेयर का ही एक चैप्टर है इको। तो अब T T S Eliot the Wasteland लिखे हैं, now the leaves are falling fast W H Auden लिखा है, और डी एच लॉरेंस आपका द स्नेक लिखा हुआ है। ओके, तो इस तरह से आप साथ में याद करते चलें जो आपका क्वेश्चन बन सकता है सितंबर में जब ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है। बर्निंग घाट आपका लिया गया है फायर ह्यूमन से, है ना, जिसके राइटर के के एन दारूवाला है। Macbeth the mystic cat T S Eliot ने लिखा है। Song of myself, song of myself के राइटर आपका वाल्ट विटमैन है जो अमेरिका के पोएट है। स्नेक डी एच लॉरेंस, अभी मैंने बताया ना, बर्निंग घाट की चर्चा किस में होती है, फायर ह्यूमन में होती है। क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं question number 66, how did Chubukov in marriage proposal react when he comes to know that Lomov wants to marry Natalia. ध्यान देना है तो खुश हो जाता है। इसमें तीन कैरेक्टर्स मुख्य रूप से रहते हैं, एक नतालिया जो 25 इयर्स ओल्ड गर्ल रहती है, एक लोमोव रहता है, उसके पापा रहते हैं चुबक्को, ठीक है ना। इसके राइटर आपका कौन है, इसके राइटर आपके हैं एंटन चेखव, है ना, एंटन चेखव राइटर है। अब आपको खुश हो जाता है यह सुनकर। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं dash is dead against blind imitation of western civilization. तो महात्मा गांधी का जो चैप्टर फर्स्ट है Indian civilization culture by Mahatma Gandhi, वहीं से यह चैप्टर से लिया गया है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 68 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 68 में कह रहे हैं Gandhi ji went to Champaran in the year. Gandhi ji Champaran गए थे राज शुक्ला के बुलाने पर, यह 1917 में, 1917 में। आपको ध्यान देना है फ्रेंड्स। 1915 में साउथ अफ्रीका से भारत आए थे। ये सब आपको डेट्स याद रखने हैं फ्रेंड्स। तो राज शुक्ला नहीं बुलाया था, इस पर बहुत बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा सकता है किसके बुलाया पर चंपारण में महात्मा गांधी आए थे, तो राज शुक्ला। ओके फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं Indian glory is that it it is immovable. Bharat की जो गौरव है वह अडिग है, इमूवेबल है। यह कहाँ से लिया गया है? इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर, जिसके राइटर महात्मा गांधी हैं।
Who were not satisfied until justice rolls down like water and righteousness like the mighty stream. यह निग्रो की बात हो रही है, उसमें कह रहा है कि हम तब तक संतुष्ट नहीं होंगे जब तक कि हमारा भाप बनकर, अ, सबका संघर्ष न निकल जाए। तो इस तरह से आपका निग्रो से लिया गया है। नेक्स्ट लिखा हुआ है dash women has to observe, है ना, various taboos rituals and customs in a child is born. तो आपका प्रेग्नेंट वुमेन की बात करती हैं जर्मन जेरिन, जो ऑस्ट्रेलियन राइटर है। अब हम लोग देखते हैं the earth is written by, the earth के राइटर एच ई बेट्स हैं। महात्मा गांधी लिखे हैं, इंडियन से पर्ल एस बक और जाकिर हुसैन, मैंने सबकी बात किया हुआ है। पर्ल एस बक, आपका एच ई बेट्स जो कहानी है बेंजी का, जो मुर्गी पालन करता है, उसमें बहुत ही इंटरेस्टेड कहानी है। आप उस कहानी को अगर पढ़े होंगे तो ठीक है, नहीं तो उसका भी नोट्स मैंने ऑलरेडी बना रखा है। ओके, तो आपका द अर्थ के राइटर एच ई बेट्स है। कमला दास जो इनको कन्फेशनल पोएट्स कहा जाता है, मतलब अपने आप को स्वीकार करती हैं कि हमने किस किस तरह की मिस्टेक किया, गलती की अपने लाइफ में, है ना, तो इस तरह की इनको कहा जाता है। अब हम बात करते हैं the poem Lake Isles of Innisfree. Okay, इसकी बात होती है the wind among the reeds, W B Yeats के राइट चैप्टर है the lake of isles of Innisfree. Okay, तो इस तरह से आप समझ गए, डी ऑप्शन हो जाएगा। Lord Tennyson was a dash poet, Victorian poet. Lord Tennyson was a dash poet, Victorian poet. इस फर्स्ट क्लास यदि आप मेरा ज्वाइन किए होंगे तो मैंने पीरियड ऑफ इंग्लिश में बहुत एग्जाम्पल उसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्लास मैंने दिया था, उसमें बताया था कि प्यूरिटन एज में कौन कौन से पोएट हैं, विक्टोरियन में कौन है, कैरोलिन में कौन है, मॉडर्न में कौन है, है ना, रोमांटिक में कौन है, रेस्टोरेशन में कौन है, अगस्टन एज में जो अलेक्जेंडर पोप है। इसके बाद मैंने बताया था वो सब चीज़ मैंने इसी क्लास में थोड़ा सा और मैं बता दूंगा। लेकिन आप फर्स्ट क्लास को ज्वाइन करिए, आपको ए टू जेड क्लास मिल जाएगा, जो पीरियड से संबंधित हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो लॉर्ड टेनिसन कौन से पीरियड के कवि हैं? विक्टोरियन पीरियड के। क्वेश्चन नंबर 76 कर रहा है who criticise Wordsworth for not practising his own theory in the poem. तो T S A, sorry, Matthew Arnold ने यह क्रिटिसाइज किया था कि प्रैक्टिस नहीं करते अपने थियोरी में, कौन? Wordsworth. What is the meaning of expression? Avant garde का मीनिंग होता है इनोवेशन। इनोवेशन का मतलब हर हमेशा नया चीज़ खोजना, तो इनोवेशन हो गया। अब हम लोग देखते हैं 78, क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 78 में देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस पर मैंने बहुत अलग से एक वीडियो बना रखा है शेक्सपियर पर। देखिए लिखा है Shakespeare was born at, Shakespeare का जन्म हुआ था Stratford upon Avon. Okay friends, इनका जन्म जो है तेईस अप्रैल, तेईस अप्रैल, आपका जन्म इनका हुआ था तेईस अप्रैल फिफ्टीन सिक्सटी फोर में, पंद्रह सौ चौंसठ में, ध्यान देना है। और इनकी मौत हुई थी तेईस अप्रैल सिक्सटीन सिक्सटीन में। आपको इस क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, इनका क्वेश्चन पूछा गया है कि जन्म कब हुआ, तेईस अप्रैल पंद्रह सौ चौंसठ में, मौत तेईस अप्रैल सोलह सौ सोलह में। स्टैनफोर्ड अपॉन एवन इनका जन्म हुआ था, ये आपको याद रखना है। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि शेक्सपियर जो है, आ, टोटल, टोटल जो है कितना, टोटल आपका थर्टी सिक्स प्लेज लिखे हैं, माने ड्रामा लिखे हैं थर्टी सिक्स, एंड जो है वन फिफ्टी फोर सोनेट लिखे हैं, सोनेट्स जिसको चौदह लाइन की पंक्ति कहा जाता है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना। और भी मैंने बहुत सारे इस पर क्लास बना रखा है, आप उसको जाके लिंक में देखिए, प्लेलिस्ट में देखिए, आपको पता चलेगा। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखते हैं। The line mind is its own place and in itself can make a heaven of hell, hell of heaven occurs in, यह कहाँ था? Paradise lost. Paradise lost के राइटर कौन है? पैराडाइज लॉस्ट के राइटर है आपका जॉन मिल्टन। पैराडाइज लॉस्ट किसने लिखा है? John Milton. जॉन मिल्टन का जन्म जो है नौ दिसंबर सिक्सटीन हंड्रेड एंड एट में हुई थी। मतलब पैराडाइज लॉस्ट के जो राइटर है जॉन मिल्टन, इनका जन्म नौ दिसंबर सोलह सौ आठ को हुई थी, नौ दिसंबर सोलह आठ को, और मौत आठ नवंबर, आठ नवंबर सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी। ध्यान देना है, पैराडाइज लॉस्ट की बात हो रही है तो पैराडाइज लॉस्ट एक, अ, ब्लैंक वर्स है, एपिक पोएम है। क्या है? एपिक पोएम है, ब्लैंक वर्स में लिखा गया है। और इतना ही नहीं, इसमें ये भी कहा जाता है कि it is divided into twelve books. Paradise book है बारह बुक में डिवाइड किया गया है। और आपको बहुत सारा क्वेश्चन जो है मैंने बताया हुआ है। इसका पब्लिश हुआ था सिक्सटीन सिक्सटीन में, सिक्सटीन सिक्सटीन में। ये जो मैं भी क्वेश्चंस बता रहे हैं, है ना, मैं जो क्वेश्चंस बता रहा हूँ आपको ध्यान देना है, बहुत बार परीक्षा में पूछा जाएगा, टीटी में पूछा गया है। यह इसका पब्लिकेशन कब हुआ था, पब्लिश कब हुआ था, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। तो चलिए हम लोग आगे अब क्वेश्चन नंबर एटीन देख लेते हैं, एट्टी, एट जीरो एट्टी, अस्सी देख लेते हैं। अब लिखा हुआ है who among the following was the first poet laureate. मैंने फर्स्ट क्लास में ही बताया था, आप उस मेरे फर्स्ट क्लास को देखिए। पोएम लिवरेट किसे कहा गया है, है ना, तो आपका यहाँ ऑप्शन हो जाएगा जॉन ड्राइडन को, सॉरी विलियम वर्ड्सवर्थ को। पोएम लिवरेट विलियम वर्ड्सवर्थ को कहा गया है। मैंने सब बता दिया है, रेस्टोरेशन, कॉमेडी, विक्टोरियन, है ना। Who is best known the founder of Tatler, ये भी मैंने बताया हुआ है, तो सर रिचार्डसन स्टील को, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट है satire become an important element of poetry. Satire जो है पोएट्री का इम्पोर्टेंट एलिमेंट है। सटायर माने व्यंग। किसने बोला था? जॉन ड्राइडन ने बोला था, जॉन ड्राइडन। ओके, ये सब फर्स्ट क्लास में आपको मिलेगा। मेरे क्लास में अगर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो फर्स्ट क्लास में आपको मिल जाएगा ये सब का आंसर। और ड्रामा ग्रीव अप, ड्रामा जो है रिवाइवल ऑफ क्लासिकल लर्निंग, आपका ऑप्शन ये हो जाएगा। रिलेगियो मिडी मेडिसी, रिलेगियो मेडिसी के राइटर जो है आपका थॉमस ब्राउनी है। Okay, who among the following poets form the pre Raphaelite brotherhood. Pre Raphaelite brotherhood इसका मैं आपको अभी बता देता हूँ। देखिए ये सब जो चीज़ है आप यहाँ देख सकते हैं, आ, इसमें तीनों का लिखा हुआ है, विक्टोरियन और रेस्टोरेशन और प्री, मतलब इसमें पेंटर, पेंटर क्या है, पेंटर रसेटी है, और भी लोग हैं जो आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है ना। कॉन्ग्रीव द मॉर्निंग ब्राइट किसने लिखा है, आ, आप कह सकते हैं रेस्टोरेशन ट्रेजेडी है। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 87 देखें। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 87 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Shakespeare dark lady may be, Shakespeare the dark lady may be, Shakespeare का डार्क लेडी कौन हो सकती है? आपका मैरी फीटन। आपको याद होना चाहिए फ्रेंड्स कि शेक्सपियर अपने पूरे लाइफ में एक सौ चौवन सोनेट लिखे हैं। ओके, और एक सौ चौवन सोनेट में एक सौ वन ट्वेंटी सिक्स सोनेट्स अपने दोस्त को संबोधित किए हैं, जिसका नाम है, आ, आप कह सकते हैं डब्ल्यू एच, जिसका नाम है क्या है, डब्ल्यू एच। डब्ल्यू एच का मतलब हो गया, आ, हेनरी, आ, विलियम हर्बर्ट। विलियम हर्बर्ट जो इनके दोस्त थे, एक से लेकर 126 सोनेट जो है उनके नाम लिखे हैं, उनको संबोधित करके लिखे हैं। एंड 127 से लेकर 154 तक dark lady Mary Fitton, Mary Fitton जो डार्क लेडी है उसको संबोधित किए हैं। चूँकि आने हाथे उनकी खुद पत्नी है, इनसे 6 साल सीनियर थी। क्वीन एलिजाबेथ पीरियड राइटर के आपका जॉन सेक्स, अ, विलियम शेक्सपियर हैं। अ, एलिजाबेथ पीरियड मैंने आपको फर्स्ट क्लास में ही बताया था कि पंद्रह सौ अंठावन से लेकर 1603 ईस्वी तक के पीरियड को क्या कहा जाता है, एलिजाबेथ एज कहा जाता है, जिसमें शेक्सपियर वगैरह हुए थे। तो ये सब क्वेश्चंस बन सकते हैं फ्रेंड्स, तो आपको ध्यान देना है। तो आप समझ गए डार्क लेडी कौन है, मैरी फीटन, जो 127 से लेकर एक सौ चौवन सोनेट उसको क्या किए हैं, संबोधित किए हैं। T S Eliot's Murder in Cathedral is drama है, है ना। अब हम देखते हैं Pope belong to, Pope Augustan age से बिलोंग करते हैं। Augustan age school of poetry मैंने अब फर्स्ट क्लास में ही बताया था, पीरियड से क्वेश्चन बहुत बार आया है। अब हम बात करते हैं Arundhati Roy the God of Small Things was published 1977 में। अनुराध, अनु, अरुंधति रॉय की एक बुक पब्लिश हुई थी the God of Small Things. Robinson Crusoe के राइटर कौन है? डैनियल डिफो, मैंने ऑलरेडी बता चुका है। Who define the novel is a novel novel as a comic epic in prose, तो हेनरी फील्डिंग ने किया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है the moment return to nature is concerned with, है ना, आपका ऑप्शन हो जाएगा the age of romantic revival. Synonym of synonym of queer, queer का सिनोनिम्स होता है सिमिलर मीन स्ट्रेंज, है ना। नाउ इसका चैप्टर से लिया गया है stopping by woods on a snowing evening, बर्फ वाल बर्फीली शाम में जंगल के समीप रुकना, जिसके राइटर आपके हैं Robert Frost. Robert Frost. Who struggle between two, the struggle between two characters और two forces forces is known as conflict. Conflict उसको बोलते हैं ड्रामा के लैंग्वेज में। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे 96। क्वेश्चन नंबर 96 कर रहा है all that glitters is not gold is derivated of a line in Shakespeare. Shakespeare ने जो एक ड्रामा लिखा हुआ है द मर्चेंट ऑफ वेनिस, हर चमकता हुआ चीज़ सोना नहीं होता है, इसके बारे में शेक्सपियर बताते हैं, ठीक है ना। मर्चेंट ऑफ वेनिस जो साइलक रहता है, एंटोनियो रहता है, उसमें सेसारियो, है ना। Who among the following is not English poet. English poet कौन है? विक्टर हॉग नहीं, अलेक्जेंडर पोप है, जॉन मिल्टन है, सैमुअल टेलर कॉलरिज है, तो आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट लिखा हुआ है which of the following language did not coexist in Anglo Norman England. Anglo Norman England में सेल्टिक भाषा का एग्जिस्टेंस नहीं था, not coexistence. Okay, where does Arnold say that culture is a study of perfection. कहाँ बात करते हैं? तो कल्चर एंड एनार्की में बात करते हैं। Who believe that poetry is a spontaneous overflow of powerful emotion. किनको लगता है कि पोएट्री लिखते समय इमोशन जो है थोड़ा ओवरफ्लो हो जाता है? विलियम वर्ड्सवर्थ। यह क्वेश्चन कल भी मैंने बताया था, जो हाई स्कूल लेवल का टीजीटी लेवल में जो एग्जाम में आया था, यह क्वेश्चन PGT में भी आ गया है। ओके फ्रेंड्स, तो आपको ध्यान देते चलना है। The title of P B Shelley famous elegy, है ना, एलिजी पीबी शेली किस, एडोनिस, पीबी शेली ने लिखा हुआ है। Which one is the last of Shakespeare great tragedy. Shakespeare जो ग्रेट, ये चारों उनका ग्रेट ट्रेजेडी है, है ना, किंग लियर, ओथेलो, मैकबेथ, हैमलेट, यह उनका चार ठो दुनिया में सबसे ज़्यादा ग्रेट ट्रेजेडी के रूप में जाना जाता है। तो आपको ध्यान देना है होकीमा, होकीमा एक फार्मूला याद रखना है। हो का मतलब हेमलेट पहला लिखा गया, ओथेलो सेकंड में लिखा गया, किंग लियर जो है थर्ड में लिखा गया, और माँ मैकबेथ, मैकबेथ, मैकबेथ जो है लास्ट में लिखा गया। तो होकीमा आप याद रखेंगे। होकीमा माने होकीमा का मतलब क्या हुआ, पहले हेलमेट लिखे, हेमलेट, हेलमेट नहीं, हेमलेट का मतलब गांव होता है, कस्बा, किसी खास धर्म जाति का पिछड़े कस्बा। तो आपका ओथेलो सेकंड में हो गया, किंग लियर थर्ड में हो गया, फोर्थ में हो गया मैकबेथ। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, मैकबेथ। अब हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 103 का। Which of the following terms refer to the study of speech sound of given language. ध्यान देना है, कल जो क्वेश्चन पूछा गया था आपका, अ, PGT हाई स्कूल लेवल पर, उसमें बताया गया था स्टडी ऑफ वर्ड्स। तो स्टडी ऑफ वर्ड्स जब पूछा जाता है तो उसमें हम सेमांटिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेमांटिक्स। सेमांटिक्स का मतलब होता है शब्दार्थ विज्ञान। जब स्टडी ऑफ वर्ड्स आ जाएगा यहाँ साउंड की जगह पर, मैंने उसमें बताया हुआ है, तो सेमांटिक्स बोलते हैं। लेकिन जब स्टडी ऑफ साउंड्स आ जाएगा तो फोनेटिक्स बोलते हैं। फोनेटिक्स का मतलब होता है स्वर विज्ञान, है ना, साउंड के जिसमें स्टडी करते हैं। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है misty plays deals with. Misty plays क्या है, बायोग्राफिकल थीम्स को डील करता है। Find the correct spelled word, है ना, करेक्ट स्पेलिंग कहाँ है, तो डिक्टोमी, है ना, डिक्टोमी, डिक्टोमी यह है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 106 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 106 में देखिए प्रॉपर सीक्वेंस में आपको यूज करना है तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट होगा आपका क्या चीज़, of, of all professions at his dispensary, है ना, went to him for medicine and treatment. ये आपका अपने बेस, अपने नॉलेज के आधार पर आप इसको करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है with the statement it is truth universally acknowledged that a single man in possession of a good fortune must be in want of wife, है ना, बिगिंस विथ फेमस नॉवेल। किस नॉवेल से लिया गया, प्राइड एंड प्रेजुडिस से लिया गया है, जिसके राइटर जेन ऑस्टिन हैं। Pride and Prejudice. Shakespeare is described as bard of Avon. Shakespeare को डिस्क्राइब किया गया बार्ड ऑफ एवन के तौर पर। Which one is the famous prose work of T S S T Coleridge. S T Coleridge के सबसे फेमस किताब कौन है, बायोग्राफिया लिटरेरिया, ध्यान देना है। Who called Dryden the father of English criticism, John और doctor Johnson.
Doctor Johnson, doctor Samuel Johnson ने ही आ, कितना 1755 ईस्वी में डिक्शनरी पहले बार लिखा था, फर्स्ट टाइम फर्स्ट डिक्शनरी, जिसमें चालीस हज़ार वर्ड्स एंड देयर मीनिंग्स थे। ओके, अब हम लोग बात करते हैं who wrote the bluest eyes, तो टोनी मॉरिसन ने लिखा है। On the Ganga Ghat is a novel by, तो गंगा घाट जो नॉवेल है राजा राव के द्वारा लिखा गया। राजा राव ने कंठापुरा भी लिखा है, है ना। और मुल्क राज आनंद जो है कुली लिखे हैं, अनटचेबल लिखे हैं, खुशवंत सिंह ट्रेन टू पाकिस्तान लिखे हैं, और रविन्द्रनाथ टैगोर गोरा लिखे हैं, क्रिसेंट मून लिखे हैं, साधना लिखे हैं। तो ये सब आपको याद रखने हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 113 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 में लिखा हुआ है जया डैश टायर्ड। जब टायर्ड है तो बी नहीं होगा, इज नहीं होगा, हैव नहीं होगा, जया के साथ हैज लगेगा, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ओके, अब हम लोग देखते हैं who is, what is the antonym of differences. Differences का एंटोनिम क्या होगा? तो प्री रिजेम्बल्स होगा, है ना, डिफरेंसेस प्री रिजेम्बल्स, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। A person who is indifferent to pains and pleasures of life is called, क्या कहा जाता है? स्टोइक कहा जाता है, स्टोइक। यह लिटरेरी टर्म्स है, मैं आपको बहुत बढ़िया से इसमें क्लास भी दिया हूँ। Dad dad turns on radio, तो द रेडियो लिखाएंगे। इन्वेंशन के नाम के पहले द का यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ 116 से लेकर आपका हम लोग 117 क्वेश्चन नंबर देखेंगे। अब आप फ्रेंड्स ध्यान देंगे, आप यहाँ आप क्वेश्चन नंबर 170 टू 21, 121 तक आपका क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन आपको ये पैसेज है जो पढ़ना है फ्रेंड्स, ठीक है ना। इस पैसेज को आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। ये हम लोग देखते हैं, डायरेक्ट आंसर बता देते हैं, क्योंकि यहाँ बहुत बढ़िया से आप इस पैसेज को अच्छा से पढ़ लेंगे, क्योंकि यहाँ सब मार्क कर दिया गया है। यहाँ पेन से मैंने इस पैसेज में मार्क कर दिया है जहाँ से आंसर इसका होने वाला है, इसलिए आप इसको घबराएंगे नहीं, इसको देखकर मैंने सबका मार्क, मार्क कर दिया है, ठीक है ना। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर ऑप्शन देख लेते हैं। अब 117 का ऑप्शन मैंने दे दिया, आप पढ़ लीजिएगा अच्छा से, ठीक है ना। यहाँ बी ऑप्शन मैंने दिया हुआ है, 117 का सी ऑप्शन दिया हुआ है, वन नाइन, अ, एटीन का, 119 का बी ऑप्शन दिया हुआ है, वहाँ मार्क कर दिए हैं। और 120 का मैंने आपका ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ डी ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है ना। आप इसको देखेंगे। अब हम लोग बात करते हैं सॉफ्ट का मीनिंग पूछा गया है, तो डेलिकेट माने होता है सॉफ्ट, कोमल। इस तरह से अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 22।
क्वेश्चन नंबर 122 में देखेंगे आप, लिखा हुआ है he is very good at making stories, वह कहानी बनाने में बहुत अच्छा है। तो good at, aim at, look at, इस तरह का प्रीपोजिशन आपको याद रखना होगा। गुड के साथ एट, एम के साथ एट, ओके, मॉक के साथ एट, लाफ के साथ एट आपको ध्यान देना है। अब हम बात करते हैं 123, ही मे, ही मे हैव एज्ड, है ना, सिंस आई सॉ हिम, तो आपका ऑप्शन ये हो जाएगा। Dash refers to the means of by means by which the messages are transmitted, the mode of communication. Okay friends, uh, 125 में लिखा है use, using words और letters to imitate और सजेस्ट द साउंड्स ऑफ डिस्क्राइब, जिससे साउंड का पता चलता है, जो साउंड्स को और डिस्क्राइब करता है उसको हम एनोमोटोपोइया बोलते हैं। जैसे डॉग बार्क्स, स्नेक हिसेस, तो इस तरह से जो साउंड को पता चलता है तो एनोमोटोपोइया बोलते हैं। एलिट्रेशन, सिमिली, मेटाफर, ये सब के सब मैंने क्लास दिया हुआ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, लिंक में जाकर देखिए। फिगर ऑफ स्पीच बहुत अच्छा से मैंने समझाया है। What is the word of word for a play on words, play once तो पन कहेंगे। अब देखिए यहाँ how many poets were included in the Johnson's the, the lives of most eminent English poet, तो 52 ऑप्शन हो जाएगा इसमें। Which of the following was not a contemporary of William Wordsworth and Coleridge, कौन नहीं थे तो सॉरी विलियम स्कॉट नहीं थे, और सिगमंड फ्रायड जो साइकोलॉजिस्ट थे, Sigmund Freud. The prologue, prologue किसने लिखा है? कैंटरबरी टेल्स के राइटर जेफरी चौसर है, ध्यान देना है। राइम, सॉरी इसमें लिखा गया आयम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया है। और डायनेस्ट्स थॉमस हार्डीज वर्स ड्रामा लिखा हुआ है। अब हम लोग देखेंगे 132, क्वेश्चन नंबर 132 में लिखा है the term negative capability is used, किसने किया था? तो जॉन किट्स ने किया था निगेटिव कैपेबिलिटी का यूज। बायोग्राफिया लिटरेरिया किसने लिखा है? एस टी कॉलरिज ने लिखा है। And miles to go before I sleep is taken from which poem of Robert Frost? Stopping by woods on a snowy evening. बहुत इंपॉर्टेंट यह पोएम है, miles to go before I sleep, miles to the woods are lovely dark and deep. Starting का पोएम है the woods are lovely dark and deep, माने इस स्टेंजा का स्टार्टिंग है, पोएम का नहीं, इस स्टेंजा का starting the woods are lovely dark and deep, I have promises to keep, miles to go before I sleep, miles to go before I sleep, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। Who wrote the poem the lady of Shalott, Shalott Lord Tennyson ने लिखा है।
Fill in the blanks with correct conjunction, तो कंजंक्शन आपका ऑल्दो हो जाएगा। Although the room is big, यद्यपि रूम बड़ा है, it won't hold all that furniture, तो फिर भी यह जो है पूरा फर्नीचर नहीं पकड़ पाता है, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। अरेंज द सेंटेंस, तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, आप अपने दिमाग के अनुसार अरेंज कर लीजिएगा। यहाँ ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अब हम देखते हैं 139। 139 में लिखा है choose the word which is opposite to the guilty. Guilty का अपोजिट आपका पूछना है तो इनोसेंट हो जाएगा, गिल्टी का अपोजिट वर्ड इनोसेंट हो जाएगा। ओके, इसके बाद हम लिखेंगे टू do away with, इसका मतलब होता है डिस्कार्ड, माने हटाना इसको। अब नरेशन आपसे पूछा जाएगा पार्डन माई फॉल्ट सर, यहाँ आपका ऑप्शन हो जाएगा नरेशन। नरेशन तो बहुत आसान है, the servant begged his master to pardon his fault. Okay, find out the incorrectly spelled word. Spelled means कौन स्पेलिंग में इनकरेक्ट है, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, एब्सोल्यूट है ना, एल यू टी होना चाहिए एब्सोल्यूट में। Choose the word that means a period of thousand years. A thousand years period को मिलेनियम कहा जाता है, मिलेनियम। एंड 100 साल के पीरियड को सेंचुरी, जिसका शतक होता है। डेका का मतलब 10 साल का होता है एंड सेंटेनरी का मतलब होता है शताब्दी। तो ये शतक होता है, ये शताब्दी होता है, ये डेका होता है, दशक होता है, ये 1000 होता है। Choose the grammatical incorrect sentence. तो फॉर एवरी एनिमी, यहाँ whom does not know Subhash Chandra Bose, sorry who does not know Subhash Chandra, ये सही है। 2 एंड 2 मैक्स 4 होता है। We should not pollute the Ganga, ये सही है। आपका ऑप्शन बी गलत है, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। Okay, choose a word that can replace the expression, है ना, significant study of sun, moon, है ना, एंड स्टार्स। तो सॉरी साइंटिफिक लिखा है, सिग्निफ sorry so sorry scientific, the scientific study of the sun, जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से सन के बारे में, मून के बारे में, स्टार्स के बारे में जो स्टडी करते हैं उसको एस्ट्रोनॉमी कहा जाता है, खगोल विज्ञान, है ना। एंड जो साइंटिफिक स्टडी ऑफ मैन होता है, आदमी के बारे में, ह्यूमन के बारे में, एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है, मानव विज्ञान। और उसके बाद से पामिस्ट्री, हस्त विद्या, साइंटिफिक स्टडी, सॉरी आपका स्टडी होता है हथेली के बारे में, उसको पाम, पामिस्ट्री कहा जाता है। और जो आपका नक्षत्र की आपकी जो स्टडी करते हैं, जो उसको एस्ट्रोलॉजर बोलते हैं, उसको हॉरोस्कोप बोलते हैं, है ना। तो इस तरह से अब आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं, 146 नीचे लिखा हुआ है who wrote to his mother I shall send a penny letter next time, William Cowper.
है ना, सॉरी इसके ऑप्शन हो जाएंगे सी, कार्ली ने लिखा है। Robert Lynd is always reluctant to trust dash visitor to post an important letter, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा इसमें ये आपका सी हो जाएगा। Whose medicines sorry who whose comedies are based on recognisable human weakness, Anton Chekhov. Marriage of आपका जो चैप्टर लिखा हुआ है एंटन चेखव ने, मैरिज प्रपोजल। इसके बाद देखिए where do the following lines comes from, कहाँ से लाइन लिया गया है। Owl and the nightingale is dumb and the angel will not come. Okay, ये आपका लाइन है now the leaves are falling fast, W H Auden. Now the leaves are falling fast, nurse's flowers will not last. तो ये आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। अब लास्ट हम लोग देख लेते हैं। John Donne was first to leave Oxford University without a degree because of his religion. John Donne आपका जो चैप्टर है ट्वेल्थ क्लास में, the sweetest love I do not go, metaphysical poet है जॉन डॉन। ये आपका क्वेश्चन आता है बहुत बार, मेटाफिजिकल पोएट जो इनके रिलीजन के कारण इनको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से फोर्स करके हटाया गया। तो बताइए फ्रेंड्स, आज के क्लास आपको कैसा लगा। मैंने बहुत सारे फैक्ट्स दिए हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस जो बनते हैं आपके परीक्षा में आने वाले, उसको भी मैंने बताया। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this class. जय हिंद, जय भारत।